नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे सोशोलॉजी का पार्ट फोर, ठीक है। तो इसमें हम लोग कंप्लीट करेंगे 151 से लेके 200 क्वेश्चंस, और इसके पहले हम लोगों ने तीन पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं, जिसपे से 1 से लेके 150 तक की हम लोगों ने क्वेश्चंस को देखे थे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है, संस्कृति की प्रवाहिका के रूप में शिक्षा का कार्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, चरित्र का निर्माण, व्यक्तित्व का विकास, मानवीय मूल्यों का विकास, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, धर्मनिरपेक्ष होने का अर्थ अधर्मी होना तथा अथवा संकुचित धार्मिकता पर चलना नहीं होता, वरन इसका तात्पर्य पूर्णतः आध्यात्मिक होना होता है। यह कथन किसने कहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन से डॉक्टर राधाकृष्णन ने, ठीक है। नेक्स्ट है, धर्मनिरपेक्ष राज्य की क्या विशेषताएं हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, जिसमें बोला गया है धर्मनिरपेक्ष राज्य की उपयुक्त तीनों विशेषताएं हैं, मतलब कि जो ये तीन वाक्य दिए गए हैं तीनों हैं। तो पहला क्या हो जाएगा, राज्य किसी धर्म पर आधारित नहीं होता, ठीक है। सेकंड दिया गया है राज्य द्वारा किसी धर्म में हस्तक्षेप नहीं किया जाता, और थर्ड दिया गया राज्य द्वारा धार्मिक स्वतंत्रता की रक्षा की जाती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा 151, 153 क्वेश्चन नंबर। नेक्स्ट है, भारत ना तो धार्मिक है और ना अधार्मिक है, ना ही धर्म विरोधी या धार्मिक मत वादों और कार्यों से पूरी तरह पृथक है। इस प्रकार धार्मिक विषयों में तटस्थ है। यह कथन किसका है? तो यह आंसर हो जाएगा हाँ वेंकट रमन का, ठीक है, वेंकट रमन का ये कथन है। फिर नेक्स्ट है, वह धर्म परि, परिपेक्षता जो किसी भी व्यक्ति अथवा राष्ट्र की महानता की कसौटी है, भारतीय राज्य में भारतीय राज्य ने अपने संविधान के सुनहरे पृष्ठों पर सुगंधित एवं चमकीले अक्षरों में अंकित की है और भारत ने उन्हें कार्य रूप में परिणत करने का भरसक प्रयास किया है। यह कथन किसका है? तो आंसर हो जाएगा पंडित नेहरू का। नेक्स्ट है, नव सामाजिक व्यवस्था के धर्म परि धर्मनिरपेक्ष आदर्श का लक्षण है, तो इसका आंसर है डी ऑप्शन से तीनों लक्षण है। राज्य का अपना कोई धर्म नहीं है, ठीक है। राज्य धर्म के आधार पर किसी व्यक्ति के भेदभाव नहीं करता है। थर्ड दिया गया, राज्य किसी धर्म विशेष के अनुयायी को वरीयता नहीं देता है, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस संशोधन के द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्य, देखिए ध्यान दीजिएगा, मौलिक मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा 42। ठीक है, 42 संविधान संशोधन था। अब कुछ संशोधन है उनको देख लीजिए, एक तो 42 हो गया, 44 हो गया और फिर इसके बाद 86 हो गया। ये तीन संशोधन आप लोग देख लीजिएगा क्योंकि इन तीन संशोधन से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 158, नव सामाजिक व्यवस्था में शिक्षा का मुख्य तत्व है, तो इसका आंसर हो जाएगा ये सभी, सामाजिक न्याय की प्रस्थापना और मानव संसाधन विकास, और नेक्स्ट दिया गया है सीमांत हसीये पर समूहों का विकास। ठीक है, नेक्स्ट है मुझे शिक्षित माताओं दो, मैं एक सुशिक्षित राष्ट्र का निर्माण कर दूंगा, यह किसने बोला है? तो यह इसका आंसर हो जाएगा नेपोलियन। यह कथन किसका है? नेपोलियन का है। नव समाजवादी व्यवस्था में प्रौढ़ शिक्षा का उद्देश्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शंस, साक्षर बनाना, नागरिकता की शिक्षा देना और स्वच्छ और स्वस्थ के विषय में जागरूक करना। ठीक है, नेक्स्ट है आर्थिक विकास के अंतर्गत आता है, तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शंस। तो पहले ऑप्शन में दिया गया है राष्ट्र की कुशल जनशक्ति का विकास, नेक्स्ट है राष्ट्र का सकल राष्ट्रीय लाभ, और नेक्स्ट दिया गया है प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्थिक विकास का लक्ष्य है, इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शंस, राष्ट्रीय आय में वृद्धि करना, बेरोजगारी को दूर करना और प्राकृतिक एवं मानव संसाधनों का अधिकतम उपयोग करना। ठीक है, तो आर्थिक विकास में तीन हमारे ये जो ऑप्शन दिए गए हैं तीनों सही हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट है आर्थिक विकास का कौन सा निर्धारक तत्व नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन से सरकार का स्वरूप। फिर है शिक्षा कार्य कुशलता का प्रमुख स्रोत है, स्रोत और प्रशिक्षण का मौलिक आधार हो गई है। वास्तव में शिक्षा का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है कि वह व्यक्ति में आर्थिक उपयोगिता उत्पन्न करे, यह किसने कहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा बीसी तिलक ने। ठीक है, क्या क्या बोला है? शिक्षा कार्य कुशलता का प्रमुख स्रोत प्रशिक्षण का मौलिक अधिकार हो गई है। ठीक है, तो इसी से देख लीजिएगा। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन, भारत में कौन सी आर्थिक व्यवस्था है? तो इसका आंसर हो जाएगा मिश्रित। इंपॉर्टेंट है ये भी, इकोनॉमिक में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत में कौन सी आर्थिक व्यवस्था है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? मिश्रित आर्थिक व्यवस्था है। फिर इसके बाद है राष्ट्रीय कल्याण, लास्ट राष्ट्र कल्याण और समाज कल्याण के लिए शिक्षा का कार्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी।
धर्मनिरपेक्षता के प्रति आस्था पैदा करना, सामाजिक न्याय के प्रति आस्था पैदा करना और लोकतांत्रिक मूल्यों के प्रति आस्था पैदा करना। ठीक है, नेक्स्ट है विद्यालय पाठशाला में में किन आ, किस केंद्रक तत्व की संकल्पना की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। राष्ट्रीय अस्मिता तथा राष्ट्रीय चरित्र का संवर्धन, भारत की सामाजिक संस्कृति की विरासत, ठीक है, सामाजिक संस्कृति की विरासत और वैज्ञानिक दृष्टिकोण की अभिवृद्धि। फिर इसके बाद है क्वेश्चन 168, राष्ट्रीय कल्याण और एक सेकेंड, हाँ, रा, राष्ट्र कल्याण और समाज कल्याण के साधन के रूप में शिक्षा द्वारा उपयुक्त जो इस पे दिए गए हैं ऑप्शन ए, बी और तीन, उपयुक्त सभी कार्य किए जाएं। ठीक है, तो पहला क्या दिया गया, राष्ट्र की जो संस्कृति का व्यापक परिचय दिया जाए और फिर समाज सेवा के कार्यक्रमों से अवगत कराया जाए। नेक्स्ट है राष्ट्र के आर्थिक परिदृश्य की जानकारी दी जाए। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है केंद्रीय कल्याण बोर्ड की स्थापना हुई थी, तो इसका आंसर हो जाएगा 1953। इंपॉर्टेंट है ये वाला, जितने भी डेट्स वाले हैं, ईयर वाले हैं, तो ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। केंद्र समाज कल्याण बोर्ड 1953। ठीक है, फिर सामाजिक परिवर्तन के प्रमुख सिद्धांत है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शंस। पहला हो जाएगा प्रावैधिक सिद्धांत, दूसरा है श्रृंखला सिद्धांत, तीसरा है चक्रीय सिद्धांत। फिर है सामाजिक परिवर्तन के प्रमुख तत्व हैं, तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा डी। तो पहला हो जाएगा विकास विकासात्मक तत्व परिवर्तन, नेक्स्ट है लहरदार परिवर्तन और तीसरा हो जाएगा चक्रीय परिवर्तन। फिर इसके बाद क्वेश्चन है सामाजिक परिवर्तन के बाधक कारक हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शंस, नवीनता का भय, सांस्कृतिक जड़ता और तीसरा हो जाएगा निहित स्वास्थ्य। ठीक है, फिर इसके बाद है शिक्षा एक सशक्त तंत्र है, तो इसका आंसर हो जाएगा सामाजिक नियंत्रण। नेक्स्ट है क्वेश्चन, सामाजिक संरचना और उन, उनके कार्यों में होने वाले परिवर्तन को सामाजिक परिवर्तन कहते हैं, कथन किसका है? तो इसका आंसर हो जाएगा किंग्सले डेविस, डेविड डेविस का। ठीक है, क्या है इस पे देखिए इंपॉर्टेंट क्या हो सकता है ये देख लेते हैं। सामाजिक संरचना और उनके कार्यों में होने वाले परिवर्तन को सामाजिक परिवर्तन कहते हैं, तो ये तो पूरी डेफिनेशन है सामाजिक परिवर्तन की ही, तो ये किसने बोला है, किंग्सले डेविस। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 175, सामाजिक संबंधों तथा सामाजिक व्यवहारों के तरीकों से भी से पहले से भिन्नता आ जाने का नाम ही सामाजिक परिवर्तन है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, मैकाइवर एवं पेज। ठीक है, सामाजिक परिवर्तन, सामाजिक परिवर्तन, दोनों की डेफिनेशन आप लोग देख लीजिएगा कि वर्डिंग पे ये थोड़ा सा फर्क है। दोनों की डेफिनेशन सामाजिक परिवर्तन की हैं, बट यहाँ पे क्या यूज करा जाए, सामाजिक संरचना तथा उनके कार्यों में, तो इसका आंसर हो जाएगा किंग्सले डेविस। और सेकंड जो दूसरा है हमारा सामाजिक संबंधों और सामाजिक व्यवहारों के तरीकों से अगर पूछा जाता है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सॉरी बी ऑप्शन, बी ऑप्शन में क्या है, मैकाइवर्स एवं पेज, ठीक है। फिर इसके बाद दिया गया सामाजिक परिवर्तन, परिवर्तन को कारकों के दो भागों के मध्य होने वाली परस्पर अंतःक्रिया माना गया है, किसके द्वारा, तो इसका आंसर हो जाएगा ओटावे के द्वारा, ठीक है। सामाजिक परिवर्तन के दो वर्गों के मध्य उनकी परस्पर अंतःक्रिया माना गया है। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांस्कृतिक सांस्कृतिक परिवर्तन ही सामाजिक परिवर्तन है, किसने बोला है, तो इसका आंसर हो जाएगा डासन तथा गैटिस का, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, सामाजिक परिवर्तन का रूप कौन सा नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा जैविकीय। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 179 क्वेश्चन नंबर, सामाजिक परिवर्तन में बाधक तत्व कौन सा नहीं है पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा कानून, ठीक है। फिर है भारतीय संविधान की प्रस्तावना की विशेषता है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, सामाजिक आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय, धर्मनिरपेक्षता और समाजवादी राज्य। फिर मौलिक कर्त-, मौलिक कर्तव्यों का समावेश संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हुआ है या किस अनुच्छेद में है, तो इसका आंसर हो जाएगा आर्टिकल्स या अनुच्छेद 51 ए, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 182, राज्य द्वारा पोषित या राज्य निधि से अनुदान प्राप्त करने वाली किसी शिक्षा संस्थान में किसी भी नागरिक को धर्म, जाति, प्रजाति और भाषा और इसके बाद इनमें से किसी एक के आधार पर प्रवेश देने से रोका नहीं जाएगा, या संविधान के किस अनुच्छेद में, तो इसका आंसर हो जाएगा 29 बी। फिर है संविधान के बयालीसवें संशोधन के द्वारा संविधान की प्रस्तावना में कौन से शब्द या कौन से मूल जोड़े गए हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, समाजवाद व धर्मनिरपेक्षता, ठीक है। तो याद रखिएगा बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। फिर है राष्ट्रीय मूल है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, स्वतंत्रता, समानता और न्याय, ठीक है। फिर है कौन सा राष्ट्रीय मूल नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, विश्व शांति। बाकी भारत, भ्रातृत्व, समानता और धर्मनिरपेक्षता ये मूल तत्व हैं। फिर है इसके बाद क्वेश्चन नंबर 186, संविधान में न्याय का कौन सा रूप बताया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, तीन न्याय बताए गए हैं, राजनीतिक न्याय, सामाजिक न्याय और आर्थिक न्याय, ठीक है। फिर है हाँ उद्देशिका देख लीजिएगा आप लोग, उद्देशिका, ठीक है, क्योंकि उद्देशिका से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कितने हमारे न्याय हैं और क्या-क्या चीज़ उद्देशिका में है, ठीक है, कौन सा शब्द जोड़ा गया है, तो काफ़ी कुछ आपको क्वेश्चन से मिल जाएंगे उससे।
बाकी तो आर्टिकल इंपॉर्टेंट है ही वन से लेके फिफ्टी वन, ठीक है। और इसके बाद शेड्यूल जो हो गया या अनुसूची जिसको बोलते हैं वो भी इंपॉर्टेंट है, तो बारह अनुसूचियां हैं, देख लीजिएगा, और बाईस पार्ट्स हैं, ठीक है। तो ये सब सारे इंपॉर्टेंट से नॉर्मली क्वेश्चन नहीं आएंगे इस पर से। तो फिर आगे देखते हैं, भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, संपूर्ण संपूर्ण प्रमुख संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य, सामाजिक आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय तथा धर्मनिरपेक्षता, ठीक है। तो ये चारों इसका आंसर हो जाएगा, प्रमुख विशेषताएं ये संविधान की। और फिर इस भारतीय संविधान द्वारा देश के नागरिकों को कौन सी स्वतंत्रता प्रदान की गई है, तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अपराध की दोष सिद्धि, विषयक संरक्षण की स्वतंत्रता, बंदीकरण और विरोध से संरक्षण की स्वतंत्रता। तो तीनों इंपॉर्टेंट है, मतलब कि पूरे चारों हो जाएंगे तो तीनों ये इसके ऑप्शन है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, मैं अधिकार पूर्वक कहना चाहता हूं कि धर्मनिरपेक्षता और का अर्थ नास्तिकवाद नहीं है। इसका अर्थ है कि हम सभी मतों और धर्मों धर्मों का आदर करते हैं। हमारा राज्य किसी एक धर्म से जुड़ा हुआ नहीं है। यह कथन किसका है? तो इसका आंसर हो जाएगा डॉक्टर राधाकृष्णन, ठीक है। फिर इसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में अनुच्छेदों की संख्या, तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री नाइन फाइव। फिर इसके बाद दिया गया है संविधान की धारा पैंतालीस का संबंध है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, अनिवार्य निःशुल्क सार्वभौमिक शिक्षा, ठीक है। अब देखिए आर्टिकल 45 हो गया, 46 है, मतलब कि 45 से लेके आप 51 तक की मान लीजिए। तो इसकी मैंने एक ट्रिक बनाई है, वीडियो प्लेलिस्ट में है, पॉलिटी वाले प्लेलिस्ट में जाइएगा तो उस पर आपको इसकी ट्रिक मिल जाएगी, ठीक है। तो इससे आप लोगों को आर्टिकल 45 से लेके आर्टिकल 45 से लेके 51 तक की याद हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद आगे क्वेश्चन है, शिक्षा को संविधान की समवर्ती सूची में कब रखा गया? तो इसका आंसर हो जाएगा 1950 में, ठीक है। तो याद रखिए शिक्षा को संविधान की समवर्ती सूच, सूची, सूची हो जाएगा जी, सूची में कब रखा गया? 1950 में। फिर नेक्स्ट है, संविधान के मूल आदर्श हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, न्याय भी है, स्वतंत्रता व समानता भी है और बंधुत्व भी है। फिर है न्याय को बांटा जाता है, तो उसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शंस, सामाजिक न्याय है, आर्थिक न्याय है और राजनीतिक न्याय है, ठीक है। तो अगर पूछा जाए कि देश में कितने प्रकार के न्याय हैं, तो आंसर हो जाएगा थ्री, ठीक है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर 195 है, इसमें बोला गया संविधान के निर्देश निर्देशात्मक सिद्धांत या तत्व के प्रमुख क्षेत्र है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शंस, आर्थिक सुरक्षा संबंधी निर्देशक तत्व तथा सामाजिक हित संबंधी निर्देशक तत्व। फिर इसके बाद दिया गया न्याय, शिक्षा, प्रजातंत्र और प्राचीन स्मारकों की रक्षा से संबंधित निर्देशक तत्व और अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा संबंधित तत्व। फिर इसके बाद दिया गया है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा संबंधित तत्व में सम्मिलित किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई भी नहीं। फिर हमारा क्वेश्चन है प्राथमिक शिक्षा को मौलिक अधिकार माना गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, धारा 21 ए में, ठीक है। तो देखिए कहीं कहीं ये धारा लिखा हुआ है, कहीं कहीं ये अनुच्छेद लिखा, तो मेन हमारा अनुच्छेद ही होता है कि अनुच्छेद, ठीक है। तो आप जब सोशियोलॉजी की ये वाली बुक पढ़ेंगे बीएड वाली, तो उसमें कहीं कहीं धारा भी लिखी हुई है, तो धारा और अनुच्छेद एक जगह सेम है, याद देखिएगा खाली एक जगह, बाकी वैसे देखेंगे तो धाराएं अलग होती है, अनुच्छेद अलग होंगे, ठीक है। धाराएं आप जब पुलिस वाली स्टडी करेंगे तो उस पर धाराएं हो जाती हैं, और जब हम लोग नॉर्मली पॉलिटी पढ़ते हैं तो उस पर अनुच्छेद बोला जाता है। फिर इसके बाद क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 198, भारत में शिक्षा को समवर्ती सूची में रखा गया है, इसका अर्थ है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन से, शिक्षा का उत्तरदायित्व केंद्र तथा राज्यों दोनों का, ठीक है। नेक्स्ट है केंद्र सरकार द्वारा संचालित संस्थाएं हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन से, केंद्र विद्यालय भी है और नवोदय विद्यालय भी है और कस्तूरबा बालिका विद्यालय भी है, ठीक है। केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय और कस्तूरबा बालिका विद्यालय। फिर इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आज का, वंचित वर्ग के प्रकार हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन से, सामाजिक दृष्टि से वंचित वर्ग, याद रखिएगा सामाजिक दृष्टि से बोला गया है यहाँ पे, और फिर इसके बाद हो जाएगा सांस्कृतिक दृष्टि से, फिर है आर्थिक दृष्टि से, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आज के क्वेश्चन 151 से लेके 200 क्वेश्चन नंबर, ठीक है। ये पार्ट हमारा फोर्थ था, थ्री पार्ट्स हम लोग ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके थे, ठीक है। ये हो गया फोर्थ। तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे दो हज़ार मतलब कि सॉरी दो सौ एक से लेके और 250 क्वेश्चंस को लेके, ठीक है। तो आज हम लोग इतना ही रखते हैं, एक बार फिर से प्रैक्टिस कर लीजिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस पर दिए गए हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि ये सेकंड यूनिट के ज़्यादातर क्वेश्चंस आ जाएंगे तो उस पर हम लोग पढ़ेंगे आर्टिकल से रिलेटेड जितने भी ज़्यादा जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं उनको, ठीक है। वैसे क्या है बीएड में जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो है वन से लेके फिफ्टी वन, इससे ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, या तो अनुसूची या शेड्यूल भी कुछ पार्ट्स में दिए गए हैं तो उनको भी देख लीजिएगा। तो शेड्यूल जो हमारे हैं बारह शेड्यूल हैं, ठीक है। अगर इसकी ट्रिक देखनी हो तो ट्रिक देख लीजिएगा, बहुत जल्दी आप लोग को याद हो जाएगा। तो और क्या है, हम्म, कुछ ये हो गया, और भी जो दो चार इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है उसके वीडियोस मैंने डाल दिए हैं कि इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स ऑफ बीएड, ठीक है। बीएड से जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो सकते हैं इसमें, मतलब कि जो जो पूछे जाएंगे हमारे जो सोशियोलॉजी सब्जेक्ट है उसमें जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो मैंने एक वीडियो बना के डाली हुई है, तो आप लोग उसको एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ मिलेंगे, ठीक है। धन्यवाद।